और आज हम पढ़ेंगे सर्कुलर पाथ के ऊपर जो क्वेश्चंस आते हैं, ये लगभग लास्ट हमारा पार्ट रहेगा, उसके बाद हम बोट एंड स्ट्रीम वाला चैप्टर अपना उठाएंगे, ठीक है। तो अभी ये लगभग हमारा लास्ट पार्ट है और आज इसमें हम सर्कुलर पाथ वाले क्वेश्चंस करेंगे। तो बेसिक इसमें दो तीन टाइप ही बढ़ती है, मतलब दो तीन केसेस बनते हैं सर्कुलर उसमें कि सर्कुलर पाथ पे कोई बंदा दौड़ रहा है तो उस पर किस टाइप के आपके क्वेश्चंस आते हैं। तो पहला केस डिस्कस करते हैं, केस वन। मान लो ये कोई सर्कुलर पाथ है, ठीक है भाई, एडजस्ट कर लेना, ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं है मेरी, ठीक है। मान लो यहाँ से कोई दो बंदे दौड़ना स्टार्ट करें, सेम डायरेक्शन में भी हो सकते हैं, और अप-, ये मान लो स्टार्टिंग पॉइंट है, सॉरी ये उनका स्टार्टिंग पॉइंट है, ठीक है। यहाँ से दौड़ना स्टार्ट कर रहे, कोई बंदा ए है, ठीक है, मान लो इस डायरेक्शन में दौड़ रहा है, दूसरा कोई बंदा है वो बी डायरेक्शन में दौड़ रहा है। सेम डायरेक्शन के क्वेश्चंस भी आते हैं और अपोजिट डायरेक्शन। तो पहले स्टार्ट करते हैं अपोजिट डायरेक्शन से। तो पहली टाइप का मतलब क्या है, केस वन क्या है कि पहला जब वो क्वेश्चन करे कि when they will meet first time, ये पहली टाइप है हमारी कि वो एक पहली बार कब मिलेंगे। मतलब दोनों यहाँ से मान लो दौड़ना स्टार्ट कर रहे हैं, ये इस डायरेक्शन में दौड़ रहा है, ये इस डायरेक्शन में दौड़ रहा है, तो पहली बार वो दोनों कब मिलेंगे, ये हमारा पहला टाइप है, ठीक है। टाइप में क्या देख रहे हैं कि ये पूछ रहा है कि वो दोनों पहली बार कब मिलेंगे। तो इसमें देखो बेसिक क्या है, सबसे मेन चीज़ क्या है कि अगर बाई चांस में मान लूँ कि ये लोग यहाँ मिलेंगे, ठीक है, मैं ऐसे अज्यूम कर रहा हूँ, मान लो ये वो पॉइंट है जहाँ पर ये दोनों एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, ये दोनों एक दूसरे को मिलेंगे। तो अगर मैं देखूं कि ये बंदा जब यहाँ से दौड़ता हुआ यहाँ पहुँच रहा है इस पॉइंट पर, और ये बंदा दौड़ता हुआ यहाँ से यहीं पहुँच रहा है इस पॉइंट पर, तो यहाँ से इन्होंने स्टार्ट किया और घूम के ये यहाँ आ गया और ये बंदा यहाँ से यहाँ आ गया। तो एक तरह से पूरा क्या हुआ, कितनी distance इन लोगों ने ट्रेवल करी, जितना हमारा सर्कुलर पाथ था उतना। सर्कुलर पाथ की क्वेश्चन है, उस पर क्या कहेगा कि दो बंदे सर्कुलर पाथ पर दौड़ रहे हैं, या तो ये बोलेगा सेम डायरेक्शन में दौड़ रहे हैं या बोलेगा अपोजिट डायरेक्शन में। तो पहले हम कम कॉन्सेप्ट सीखते हैं, उसके बाद इसी टाइप में मैं दो एक छोटे-छोटे एग्जाम्पल लेके आपको समझा दूंगा। इस बार हम इन पे ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं करेंगे क्योंकि मेरे पास है नहीं, शायद एक दो क्वेश्चन होंगे तो मैं करा दूंगा। तो ऐसे ही अज्यूम करके एक दो सीखेंगे, लेकिन आप चीज़ें बेसिक चीज़ें सीख जाओगे तो फिर क्वेश्चंस आपके सामने आएंगे तो आप कर पाओगे इजीली।
उसमें क्या है, तो अगर मैं देखूँ कि ये यहाँ से यहाँ पहुँचा है, ये बंदा यहाँ से यहाँ पहुँचा है, तो इन्होंने जो टोटल distance ट्रेवल करी दोनों ने, तो कितना distance ट्रेवल किया जितना हमारा सर्कुलर पाथ था। तो बस यही चीज़ इन तरह के क्वेश्चन में समझ, समझने की ज़रूरत है कि अगर ये पूरा distance में मान लूँ भाई जो इसका सरकमफेरेंस था, अगर मैं उसको डी, डी distance मान लूँ, तो इन दोनों ने मिलकर कितना distance ट्रेवल करा है भाई, डी distance. अगर ये मान लो एक्स की स्पीड से दौड़ रहा था एक्स किलोमीटर पर आवर, ठीक है, और ये बंदा दौड़ रहा है वाई किलोमीटर पर आवर, ठीक है, तो यहाँ से जो मेरी हमने पढ़ा था जब पीछे शायद फोर्थ या फिफ्थ पार्ट में हमने पढ़ा था कि जब दो बंदे सेम डायरेक्शन में या एक ट्रेन वाला कॉन्सेप्ट हमने देखा था कि एक ट्रेन एक आदमी या दो ट्रेनें सेम डायरेक्शन में अपोजिट डायरेक्शन वाले जो हमने चीज़ें पढ़ी थी, जहाँ हमने सापेक्ष चाल वाला कॉन्सेप्ट पढ़ा था, ठीक है, रिलेटिव स्पीड वाला कॉन्सेप्ट पढ़ा था, उसने हमने क्या कहा, जब भी दो अपोजिट चीज़ें एक दूसरे की तरफ किसी भी स्पीड से दौड़ रही होती है तो हमारी रिलेटिव स्पीड क्या निकल के आती है। यहाँ से अगर मैं रिलेटिव स्पीड निकालूंगा, ठीक है, तो रिलेटिव स्पीड मेरी क्या निकल के आएगी, बस दोनों का ऐड, कि ये एक्स की स्पीड से दौड़ रहा था, ये वाई की स्पीड से दौड़ रहा था, तो रिलेटिव स्पीड मेरी यहाँ से क्या निकल के आएगी, एक्स प्लस वाई। तो यहाँ से हमने सबसे पहले क्या चीज़ निकालनी है, जो यह उसमें पूछता भी है सिंपल, ठीक है, तो सबसे पहले हम टाइम टेकन निकालेंगे, ठीक है, time taken to when they will meet first time, कि पहली बार जब मिले तो उन्होंने कितना समय लिया, ठीक है। तो टाइम टेकन यहाँ से निकालेंगे, टाइम टेकन फर्स्ट मीट। तो टाइम कैसे निकालते हैं, टाइम क्या रहता है भाई हमारा, distance अपॉन स्पीड, यही रहता है। तो यहाँ से टाइम फर्स्ट मतलब जब वो पहली बार मिले तो किस टाइम पे मिले, कितने टाइम में मिले, तो वो निकल के कहाँ से आएगा कि distance जो उतना ट्रेवल किया उन्होंने डी distance, और जो मेरी स्पीड थी यानी कि relative speed x plus Y. तो ये ध्यान रखना आप लोग अपोजिट के टाइम पे, ठीक है, ये वाला कॉन्सेप्ट ये अपोजिट के टाइम पे ज़रूर ध्यान रखना है, क्योंकि इसी से सारे सवाल निकलेंगे। फिर मैं एग्जांपल लेके आपको समझाऊंगा अच्छे से। पहले आप लोग ये चीज़ सीख गए नहीं, ये चीज़ ज़रूरी है, ठीक है। ये कि पहली बार जब मिले तो उन्होंने कितना समय लिया, डी मेरा distance था मतलब जितना सर्कुलर मेरा पाथ था वो अपॉन दोनों की रिलेटिव स्पीड। ये चीज़ आप लोग समझ ही गए हो कि डी distance क्यों लिया, कि दोनों ने पूरा कंप्लीट सर्कल कर दिया। ये चीज़ यहाँ पे मीट कर रहे हो, मान लो ये एक किलोमीटर पर आवर की स्पीड से दौड़ रहा हो, ये दस की स्पीड से दौड़ रहा हो, तो ये ज़्यादा distance कवर करेगा। तो कहीं भी मिल रहा हो लेकिन मेरा सर्कुलर पाथ पूरा कंप्लीट होगा हर केस में, ठीक है। तो distance मेरी हमेशा क्या रहेगी, जो पूरा सर्कुलर पाथ दे रखा है वो, स्पीड में रिलेटिव स्पीड रहेगी, ठीक है। और ये मेरा टाइम टेकन निकल के आ जाए। इस पर हम लेते हैं एग्जाम्पल। मान लो यहाँ पे क्वेश्चन में ये दे रखा हो कि जो मेरा सर्कुलर पाथ है उसकी लेंथ दे रखी हो भाई, मान लो हज़ार मीटर दे रखी, ठीक है, कि हज़ार मीटर उसकी लेंथ है और इसकी वैल्यू दे रखी हो कि ये 20 मीटर पर सेकंड की स्पीड से दौड़ रहा है, ये बंदा दौड़ रहा है 30 मीटर पर सेकंड, ठीक है, कि ये 20 की स्पीड से दौड़ रहा है, ये बंदा दौड़ रहा है भाई 30 मीटर पर सेकंड की स्पीड से। तो वो आपसे मान लो ये पूछ ले कि ए, ए की distance पूछ ले कि ए कितनी दूर उससे मिलेगा या बी से कितनी दूर मिलेगा, बी ने जो distance ट्रेवल किया, तो भाई वो यहीं से निकल के आएगा, क्योंकि टाइम टेकन निकालोगे फिर किसी वाले से भी मल्टीप्लाई कर देना, क्योंकि जो डिफरेंस आ रहा है वो स्पीड पे आ रहा है, टाइम दोनों बराबर ले रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे वो कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ से मेरा distance आ गया मेरे पास, स्पीड मेरे पास दे रखी है, तो टी फर्स्ट क्या आ जाएगा, फर्स्ट मीट क्या आ जाएगा, distance मेरी हज़ार मीटर, रिलेटिव स्पीड मेरी क्या आ जाएगी, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में दौड़ रहे हैं, तीस और बीस, फिफ्टी, ठीक है, ट्वेंटी आ जाएगा ये, यानी बीस सेकंड बाद वो दोनों मीट करेंगे। या तो सिंपल आपसे पूछेगा कितनी देर बाद वो दोनों एक दूसरे से मिलेंगे, तो आपका आंसर ये है। अगर वो distance पूछ ले कितनी दूर, तो वो कहेगा कि ए ने कितनी distance ट्रेवल करी है बी ने, तो वो निकाल सकते हो आप। दोनों का टाइम आपके पास बीस सेकंड है, तो अगर ए का पूछे तो ए की स्पीड आपके पास है, ठीक है, ए की स्पीड क्या है आपके पास, बीस मीटर पर सेकंड, ठीक है, और ए का टाइम कितना दे रखा है, बीस सेकंड, टाइम दोनों का सेम है, तो distance कितनी आ जाएगी, distance travel by A, speed into time कितनी आ जाएगी, चार सौ मीटर, ठीक है। चार सौ मीटर बाद ए ने कितनी दूरी तय करी है भाई, चार सौ मीटर। बी का पूछे तो बी का निकाल लो भाई, बी की स्पीड कितनी दे रखी है, तीस मीटर पर सेकंड, टाइम कितना लिया बी का टाइम कितना है, बीस सेकंड, तो distance ट्रेवल बाई बी कितना आ जाएगा, तीस इंटू बीस, यानी बी ने कितना distance ट्रेवल किया भाई, छः सौ मीटर। तो देखो ये सर्कल तभी तो पूरा हुआ है, पूरा जो distance ट्रेवल करा वो कैसे करा है कि यहाँ ये 600 मीटर दौड़ा, ये 400 मीटर दौड़ा, पूरा सर्कुलर पाथ क्या था हमारा 1000 मीटर का, तो देख लो पूरा आ गया ना हमारा इससे। तो ये कॉन्सेप्ट था उस पर। अगर ये तीन ही क्वेश्चन बन सकते हैं एक इस टाइप के ऊपर, या तो उसी हिसाब से टाइम पूछ लेगा कितनी देर बाद मिले, टाइम पूछे तो ये आंसर है, नहीं ये पूछ ले कि ए ने कितना distance ट्रैवल करा तो ए का हमने निकाल दिया, पूछे बी ने कितना distance ट्रैवल किया तो बी का निकाल दिया, ठीक है। तो सिंपल अभी हम इसका दूसरा वो जब वो सेम डायरेक्शन में दौड़ रहे हैं तो ठीक है, तो उसमें क्या रहेगा, मान लो दोनों सेम ही डायरेक्शन में दौड़ रहे हैं, ये भी मेरा इस बार इसी डायरेक्शन में दौड़ रहा है और बी भी मेरा इसी डायरेक्शन में दौड़ रहा है, दोनों सेम डायरेक्शन में दौड़ रहे हैं। तो देखो फर्स्ट टाइम वो कब मिलेंगे? मान लो ए तेज़ भाग रहा है, बी स्लो दौड़ रहा है, या ए स्लो दौड़ रहा है, बी तेज़ भाग रहा है, तो जाहिर सी बात है उसको एक बंदे को तो पूरा अपना कंप्लीट करके आना पड़ेगा उसको बीट करने के लिए। एक बार उसको क्रॉस करेगा, मान लो दोनों यहाँ से दौड़ना स्टार्ट करे, यहाँ तक बराबर बराबर दौड़ते आए, यहाँ पे ए आगे निकल गया, बी आगे निकल गया, घूमते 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 आया और पूरा कंप्लीट सर्कल करने के बाद मान लो यहाँ पे वो दोनों मीट कर रहे हैं, यहाँ पे नहीं, मान लो यहाँ पे मीट कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे मान लो दोनों मीट कर रहे हैं, तो बंदे ने क्या करा है भाई, कंप्लीट पूरा जो सर्कुलर पाथ है उसको कवर किया है। क्योंकि देखो अगर वो यहाँ से दौड़ना स्टार्ट किया तो यहाँ तक तो दोनों ने साथ में दौड़े, कितना भी दौड़े साथ में एक बंदा, लेकिन वो भी कुछ ना कुछ Distance ट्रेवल कर रहा है तो उतनी उसने उसकी कम कर दी Distance. तो इस केस में भी जब वो दोनों सेम डायरेक्शन में दौड़ रहे हैं तो Distance मेरा क्या रहेगा, ठीक है, Distance मेरा क्या रहेगा, जो सर्कुलर पाथ की लेंथ है ना वही रहेगा, ठीक है, लेंथ ऑफ सर्कुलर पाथ, यही मेरा Distance रहेगा इस केस में। बस जो डिफरेंस आएगा वो क्या रहेगा कि जो हम रिलेटिव स्पीड निकालते हैं, भाई रिलेटिव स्पीड सेम डायरेक्शन के केस में क्या रहती है, ज़्यादा में से हम कम घटाते हैं, जाहिर सी बात है जो बंदे की ज़्यादा स्पीड है वही उससे आगे निकलेगा और वही उसको दोबारा पकड़ेगा। तो रिलेटिव स्पीड यहाँ क्या आ जाएगी, अगर मैं मान लूँ कि भाई ए तेज़ भाग रहा है, मान लो एक्स ए की है और वाई किसकी है, बी की किलोमीटर, और मैं यहाँ पे कंडीशन दे दूँ कि एक्स इज ग्रेटर देन क्या है भाई वाई, तब उस कंडीशन में रिलेटिव स्पीड क्या आ जाएगी, एक्स माइनस वाई। तो यहाँ पे इस वाले केस में जब वो सेम डायरेक्शन में दौड़ रहे हैं दोनों, तो उनका टी फर्स्ट क्या आ जाएगा, फर्स्ट मीट हमेशा क्या आएगा, distance upon relative speed x minus y या वाई माइनस एक्स, जो ज़्यादा दे रखी हो उसमें से कम वाली घटा देना, ये वाला कॉन्सेप्ट लगेगा, ठीक है। सिंपल है, कुछ नहीं है उसमें, बस ध्यान रखना है कि जब भी सेम डायरेक्शन में, तो ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है आपने, ध्यान रखना जो Distance ट्रेवल करेंगे वो दोनों ही केस में क्या रहेगा, सर्कुलर पाथ की जो मेरी लेंथ है वो, बस डिफरेंस क्या आएगा, जब अपोजिट में दौड़ रहे तो रिलेटिव स्पीड हमें पता है एक्स प्लस वाई होती है, और जब सेम डायरेक्शन में दौड़ रहे हैं तो हमेशा रिलेटिव स्पीड ज़्यादा में से कम को माइनस करके वो हमारी रिलेटिव स्पीड आती है। तो इससे मेरा सवाल हो जाएगा। अब अगर सेम सवाल जो हमने पिछला करा है कि अगर इसकी लेंथ हज़ार मीटर दे रखी है, ठीक है, और मैं इसकी कहूँ कि ये तीस, ठीक है, एक्स इज इक्वल टू मान लो मैं कह दूँ तीस मीटर पर सेकेंड है और वाई मैं कह दूँ बीस मीटर पर सेकेंड है, ठीक है, तो यहाँ पे distance मेरी कितनी आ जाएगी, हज़ार मीटर। रिलेटिव स्पीड क्या आ जाएगी भाई, दस। तो क्या आएगा यहाँ पे, वो दोनों कब मिलेंगे भाई, सौ सेकंड बाद मिलेंगे। अब सिंपल वही कि ए ने किसना, ए ने कितना distance ट्रेवल किया, तो ए की स्पीड कितनी दे रखी है, तीस मीटर पर सेकंड। ठीक है, ए की स्पीड, स्पीड ऑफ ए और टाइम टेकन ऑफ ए क्या दे रखा है भाई मेरा, कितना सेकंड लिया उसने, हंड्रेड सेकंड। भाई हंड्रेड सेकंड तक दौड़ा है ना भाई, हंड्रेड सेकंड तक ये दौड़ा है, हंड्रेड तक ये बी दौड़ा है, तो हंड्रेड सेकंड और कितना distance ट्रेवल किया, distance ट्रेवल बाई ए तीस गुणा सौ, कितना, तीन हज़ार मीटर। ठीक है, तीन हज़ार मीटर। अब आप लोग कहोगे कि यार फर्स्ट मिनट में तीन हज़ार मीटर कैसे आ गया, ठीक है, तो आप देखो यहाँ पे बी का देखते हैं अभी, फिर समझाऊंगा आपको। स्पीड ऑफ बी क्या है, स्पीड ऑफ बी क्या दे रखी है मेरी, बीस मीटर पर सेकंड। टाइम ऑफ बी क्या दे रखा है मेरा, वही hundred metre per second, sorry hundred second. ठीक है, हंड्रेड सेकेंड। तो distance ट्रेवल बाय बी कितना आ गया, दो हज़ार मीटर। अब यहाँ पे एक चीज़ देखो कि जब वो दोनों दौड़ रहे हैं तो उसका हाथ नहीं आ रहा, वो ये तीस की स्पीड से दौड़ रहे हैं, बीस की स्पीड से, दोनों दौड़ रहे हैं। वो आगे भले ही निकल गया लेकिन वो उससे थोड़ा पीछे पीछे दौड़ रहा है। उसने एक चक्कर कंप्लीट किया, वो अभी भी उसके हाथ नहीं आया, वो उससे थोड़ा थोड़ा पीछे पीछे ही दौड़ रहा है। ठीक है, वो फिर दौड़ रहा है। जब वो ये वाला जब तीन कंप्लीट चक्कर लगा ले रहा है तब वो क्या कर रहा है, इसी स्टार्टिंग पॉइंट पे ही मिल रहा है उससे। ठीक है, उसने जब तीन चक्कर पूरे करे तो उसने कितने करे, दो, और दोनों का मीटिंग पॉइंट क्या है, सेम। ठीक है, इसी मीटिंग पॉइंट पर मिल रहे हैं, तो भले ही उसने तीन चक्कर लगाए लेकिन दो चक्कर तो उसने भी लगाए। तो distance ट्रेवल कितना हुआ, एक चक्कर, भाई उसने एक ही चक्कर तो ज़्यादा लगाया, और एक चक्कर कितना था हमारा, हज़ार मीटर, यानी जो उसका सर्कुलर पाथ की लेंथ थी। इसलिए मैं आप लोगों से कह रहा था कि जब भी distance की बात आएगी तो distance वही निकल के आएगा हमारा कि जो सर्कुलर पाथ की लेंथ है वही हमारा उन दोनों ने ट्रेवल करा है उतना ही, भले उसने। अगली टाइप क्या हमारी केस टू क्या है हमारा, सॉरी, इसमें क्या कहेगा, when they will meet at the starting point. ठीक है, मतलब मीट छोड़ दिया मैंने, सॉरी, क्या कह रहा है, when they will meet at the starting point. ये सबसे आसान टाइप है इसमें और ज़्यादातर सवालों में आपको यही मिलेगी। क्या रहेगा इसमें देखो, again I am sorry with you कि मेरी ड्राइंग थोड़ी अच्छी नहीं है भाई। देखो इसमें भी वही है कि मान लो ये हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है, यहाँ से दो बंदे दौड़ लें, किसी भी डायरेक्शन में दौड़ रहे हो, डजेंट मैटर। मान लो ए दौड़ रहा है और बी भी इसी डायरेक्शन में दौड़ रहा है। तो क्या कह रहा है, मान लो ये 20 की स्पीड से दौड़ रहा है या 30 मीटर पर सेकंड की स्पीड से दौड़ रहा है। क्या कह रहा है कि इसी पॉइंट पर जहाँ से उन्होंने दौड़ना स्टार्ट किया है, इसी पॉइंट पर दोबारा कब मीट करेंगे। ठीक है, ये हमारा सवाल रहेगा इसमें। तो यहाँ इस केस में ध्यान रखना, इसमें तीन लोग भी पूछता है वो कई बार कि ए बी सी तीन लोग हैं, एक 10 की स्पीड से दौड़ रहा है, एक 20 मीटर पर सेकंड, एक 30 मीटर पर सेकंड की स्पीड से दौड़ रहा है। तो तीनों उसी स्टार्टिंग पॉइंट पे कब मिलेंगे। तो पहले दो के केस में देखते हैं। तो उसमें कुछ नहीं है, ध्यान रखना है कि जो टाइम टेकन रहेगा ना भाई, उनका एलसीएम लेना है बस। ठीक है, एलसीएम निकल जाएगा तो आपका सवाल आ जाएगा। जो एलसीएम रहेगा मतलब एक तरह से वही आपका आंसर रहेगा, कब मिलने वाले हैं। मान लो ये 30 मीटर पर सेकंड की स्पीड से दौड़ रहा है, ठीक है, ये 20 मीटर पर सेकंड की स्पीड से दौड़ रहा है, ठीक है, और मेरा सर्कुलर पाथ मान लो 600 मीटर का है, ठीक है, ये मेरा सर्कुलर पाथ है जिसकी लेंथ है 600 मीटर, ये 30 की स्पीड से दौड़ रहा है, ये 20 की स्पीड से दौड़ रहा है। तो टाइम टेकन ऑफ ए क्या रहेगा भाई, टी ए क्या निकल के आएगा मेरा, distance, distance कितना है 600 मीटर, स्पीड कितनी है भाई ए की 20, कितना आ गया भाई 30 सेकंड। इसने 30 सेकंड लगाए सर्कुलर के चक्कर लगाने में। टी बी क्या आएगा, टाइम टेकन भी वही 600 बटे 30, कितना आ जाएगा 20 सेकंड। ठीक है, इस बार तो मतलब जो आपका एक तरह से थोड़ा इजी लग रहा होगा आप लोगों को, मैंने आसान सा सवाल ले लिया कि 30 और 20 का एलसीएम तो हमसे सीधा भी ले सकते थे, वो स्पीड है भाई, वो बाय डिफ़ॉल्ट आ रहा है। <laughs> ठीक है, ऐसा हर बार नहीं होगा आपके साथ। तो जो आपका टाइम टेकन रहेगा ना, वो एलसीएम ऑफ क्या रहेगा, T A and T B, ये रहेगा आप लोगों का। तो 30 और 20 का एलसीएम क्या रहेगा, 60 सेकंड। ठीक है, 60 सेकंड आया क्या है कि 60 सेकंड बाद वो दोनों इसी पॉइंट पर होंगे। उत्तर की पड़ताल कर लो कि distance travel by A in 60 second कितनी रहेगी भाई। जब ए 20 की स्पीड से दौड़ रहा है, 60 सेकंड तक दौड़ेगा तो कितनी दूरी तय करेगा भाई, 1200 मीटर।
ठीक है, यानी उसका दूसरा चक्कर कंप्लीट हो जाएगा। Distance ट्रेवल बाई बी क्या रहेगा, बी की स्पीड कितनी है भाई, तीस, साठ सेकंड तक दौड़ेगा, कितना Distance ट्रेवल करेगा, अट्ठारह सौ मीटर, यानी उसका कितना रहेगा भाई, तीसरा चक्कर। तो इसका तीसरा और इसका दूसरा चक्कर जब पूरा होगा तो दोनों दोबारा इसी स्टार्टिंग पॉइंट पर रहेंगे। तो अगर सीधा आपसे पूछा कितनी देर बाद, तो आंसर रहेगा साठ सेकंड। पूछे ए ने कितने चक्कर लगाए या ए ने कितनी Distance ट्रेवल करी तो निकाल दो यहाँ से, बी का पूछे तो निकाल दो यहाँ से। सबसे आसान टाइप है, ठीक है। तीन बंदों के केस में भी कुछ खास डिफरेंस नहीं है। मान लो सी बंदा भी कोई दौड़ रहा होता है, इस डायरेक्शन में दौड़े चाहिए इस डायरेक्शन में, कोई उससे फ़र्क नहीं पड़ रहा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इसमें रहेगा उसी स्टार्टिंग पॉइंट पर, तो यहीं पे मीट करना चाहिए। तो ये इस डायरेक्शन में चक्कर काटते जा रहा है, ये इस डायरेक्शन में, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि अगर वो पहले केस में पूछता तो डिफरेंस रहता, उस केस में तो कहीं पर भी मिलना चाहिए, पहली बार मिलना चाहिए वो तो। लेकिन सवाल क्या है कि इसी स्टार्टिंग पॉइंट पर ही मिलना चाहिए, तो उसमें क्या रहेगा, इस बार सी का भी ले लो भाई एलसीएम, ठीक है, टाइम टेकन बाय सी, मान लो ये चालीस की स्पीड से दौड़ रहा होता, ठीक है, तो अब जो टाइम टेकन रहता सी द्वारा टी सी, वो क्या रहता है, Distance कितना है, छः सौ बटे चालीस, कितना आ गया भाई, पंद्रह, पंद्रह सेकेंड। तो पंद्रह का भी यहाँ रखोगे एलसीएम में, तब भी एलसीएम क्या रहेगा, साठ, ठीक है। तो आंसर इस केस में भी क्या रहता है, साठ। और Distance ट्रेवल बाय सी क्या रहता है भाई, डी सी मेरा क्या, साठ सेकंड में चालीस की स्पीड से कितनी Distance कवर गई, चौबीस सौ मीटर, ठीक है। यानी सी ने तो चार चक्कर काट दिए, ए ने कितने काटे दो, और बी ने कितने काटे तीन, लेकिन तीनों जाके कहाँ मिले, स्टार्टिंग पॉइंट पर। तो तीन के केस में भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, आपको ध्यान रखना है बस एलसीएम ऑफ तीनों का जो टाइम टेकन है उसका एलसीएम ले लोगे, वो हमारा क्या आ जाएगा, टाइम। और टाइम आ गया तो किसी का भी Distance पूछ ले आप इजीली निकाल पाओगे, बहुत इजी टाइप है। ओके, अगली टाइप, अगला केस क्या है हमारा, इसमें देखो एक कंडीशन मैंने क्यों लिखा है कि इसमें ये कंडीशन दे देगा, जैसे इसमें दे रखा है कि वो how many times they meet when B completed ten rounds या ए कंप्लीटेड टेन राउंड्स, इस तरह के सवाल देगा वो। तो सीखते चलो इसको भी कैसे करते हैं, ठीक है। मान लो ये सर्कुलर पाथ है हमारा, फिर से वही स्टार्टिंग पॉइंट, ये मेरा स्टार्टिंग पॉइंट है। मान लो ए, पहले इसमें भी दो केस बन रहे हैं हमारे कि जब वो सेम डायरेक्शन में दौड़ रहे हैं तब, और जब वो अपोजिट डायरेक्शन में दौड़ रहे हैं तब। पहले सेम डायरेक्शन देखते हैं कि ए इस डायरेक्शन में दौड़ रहा है भाई और बी भी मेरा इसी डायरेक्शन में दौड़ रहा है। मान लो ए चालीस की स्पीड से दौड़ रहा है और बी मेरा फिफ्टी मीटर पर सेकंड की स्पीड से दौड़ रहा है। मान लो ये मेरा दो हज़ार मीटर का ट्रैक है, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, देखो इस केस में कुछ नहीं है, सिंपल सा है, बस थोड़ा सा सोचने की ज़रूरत पड़ेगी कि पहले हम यहाँ पे लिखा देंगे टाइम टेकन बाय बी, ठीक है, क्योंकि सवाल में क्या दे रखा है कि जब बी दस राउंड अपने कंप्लीट कर लेता है तब, तो बी का निकाल लोगे ए का अपने आप हो जाएगा। कैसे, देखो टाइम टेकन बाय बी क्या है कि पूरा ट्रैक 2000 मीटर का है, Distance मेरी कितनी आ गई 2000 मीटर, स्पीड कितनी है भाई 50 मीटर पर सेकंड, कितना आ गया 40 सेकंड। कि बी भाई मेरा एक राउंड कितने में कर लेता है 40 सेकंड में, तो 10 राउंड कितनी देर में कर लेगा 400 सेकंड में, ठीक है। तो बी मेरा टोटल कितना दौड़ा है भाई 400 सेकंड। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि बी मेरा कितने की स्पीड से 50 मीटर पर सेकंड की स्पीड से कितने 10 राउंड 400 सेकंड में कंप्लीट करता है। ऐसे क्यों लिख रहा हूँ वो भी आप लोगों को समझ में आ जाएगा। ए क्या करता है भाई, अब देखो 400 सेकंड तक अगर मेरा बी दौड़ा है तो ए भी 400 सेकंड तक ही दौड़ेगा, बस डिफरेंस क्या आएगा चक्कर में, Distance में, क्योंकि उसकी स्पीड कम है तो एक आध दो चार चक्कर कम लगाएगा बस, लेकिन दौड़ेगा वो 400 सेकंड तक ही। तो बस उसके राउंड निकाल लेना। ए भी मेरा कितना है 400 सेकंड तक ही दौड़ रहा है, कितने की स्पीड से 40 मीटर पर सेकंड की स्पीड से, तो कितने राउंड दौड़ेगा भाई 400 सेकंड तक 400 मीटर पर सेकंड की स्पीड से दौड़ रहा है। इन दोनों को अगर मल्टीप्लाई करोगे तो टोटल Distance आ जाएगी, कितना हो जाएगा चार सौ इंटू चार सौ चार सोलह हज़ार मीटर आ जाएगा, ठीक है। और एक मेरा राउंड था कितने का 2000 का, तो यानी ये कितना कर लेगा आठ राउंड, ठीक है भाई। इतनी मेरी स्पीड है, इतने मेरा टाइम है, तो Distance आ जाएगी, टोटल Distance आ गई मेरी सोलह हज़ार मीटर, सॉरी, ठीक है। और ये इस कितने राउंड कंप्लीट कर लेगा आठ। तो अब देखो जब भी सेम डायरेक्शन की बात करें ना, सेम डायरेक्शन में दौड़ रहे हो, ठीक है, तो सेम डायरेक्शन के केस में इन दोनों का डिफरेंस कर देना, वो आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्या कह रहा है, how many times, तो कितनी बार मीट करेंगे जब वो बी कंप्लीट कर लेगा अपने दस राउंड, तो इन दोनों का डिफरेंस क्या आएगा, टू, तो टू टाइम्स, ये आपका आंसर आ जाएगा, सिंपल। यहाँ पे इसको ऐसे लिखने का मकसद यही था बस कि जब ये दस चक्कर मारेगा, ये आठ चक्कर मारेगा, तो ये सिर्फ दोनों कितनी बार मीट करेंगे भाई, दो बार, सिंपल, यही आंसर, कुछ नहीं करना है इसमें। मान लो अब बी इस डायरेक्शन में दौड़ रहा है, स्पीड मान लो वही ले लेते हैं, उसी एग्जांपल से समझते हैं। तो देखो इस केस में भी क्या रहेगा, time taken by B, time taken तो वही रहेगा, किसी भी डायरेक्शन में दौड़ो। Distance मेरी दो हज़ार मीटर थी, स्पीड मेरी फिफ्टी थी, कितना आ गया भाई, चालीस सेकंड। ठीक है, यानी एक चक्कर मेरा चालीस सेकंड में कंप्लीट कर रहा है, तो दस राउंड कितने में कर लेगा भाई, ठीक है, टाइम टेकन बाई दस राउंड कितना आ जाएगा, चालीस इंटू दस, यानी कितने सेकंड तक दौड़ा भाई वो, चार सौ सेकंड तक। तो यहाँ तक सवाल में तो कुछ चेंज नहीं है, चेंज लास्ट तक भी कुछ नहीं है, एक छोटा सा चेंज है बस, अभी समझ जाओगे आप लोग। तो फिर से वैसे लिखते हैं कि बी ने क्या करा भाई, बी ने पचास मीटर पर सेकंड की स्पीड से दस राउंड लगाए, कितने सेकंड में, चार सौ सेकंड। सेम ए ने भाई चालीस मीटर पर सेकंड की स्पीड से अभी निकाला था हमने, आठ राउंड लगाए कितने में, चार सौ सेकंड में। तो देखना जब अपोजिट की बात आए ना, अपोजिट डायरेक्शन में जब वो दोनों दौड़ रहे हों, तो सेम डायरेक्शन में हमने क्या किया था, जैसे रिलेटिव स्पीड में किया था, ज़्यादा में से किस क्या किया था, कम को घटा दिया था। स्पीड के केस में हमेशा यही करते थे ना, रिलेटिव स्पीड में ज़्यादा में से कम को घटा देते थे। तो दस में से दो आठ राउंड को घटा दिया था, दो मेरा आंसर आया, वो क्या था, दो बार। कितनी बार पूछा उसने, कितनी बार मिलते हैं, तो दो बार। लेकिन जब ये कह रहा है अपोजिट के केस में, तो अपोजिट के केस में इन दोनों को भाई जोड़ देना, ठीक है। इन दोनों को जब जोड़ दोगे तो आंसर क्या आएगा, एटीन। तो यही मेरा आंसर है, एटीन टाइम्स, अट्ठारह बार वो दोनों से मीट करेंगे जब अपोजिट डायरेक्शन में एक दूसरे के वो दौड़ रहे होंगे, ठीक है भाई। तो मेरे हिसाब से तो ये तीन ही केस बनते थे, मैंने तीनों आपको बता दी। अगर कोई रह गया हो तो भाई बता देना, क्योंकि मैंने, मेरे को यही याद थे और यही मैंने नोट आउट कर रखे थे।
ये मैंने आपको बता दिए। कोई और अगर सर्कुलर पाथ में क्वेश्चंस बनते हों तो आप मुझे बता देना कमेंट बॉक्स में, मैं उस पर एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। बाकी मैं खुद भी देख रहा हूँ, ठीक है, दोबारा से मैंने थोड़ा स्टार्ट किया है। तो अगर मेरे सामने कुछ भी, देखो मैं अपने टॉपिक डिस्कस कर रहा हूँ आप लोगों से, आपको टीच नहीं कर रहा हूँ, ध्यान रखना आप लोग। मेरी बस ये है कि मुझे जितना आता है मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ, और कुछ भी अगर ऊपर नीचे थोड़ा बहुत होता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना, तो हम उस पर काम करेंगे। आप लोग, मेरी कोशिश यही है कि भाई जितने लोगों की हेल्प हो जाए मेरे थ्रू, ठीक है, उतना बढ़िया है। तो ठीक है, अब अगले पार्ट में मिलेंगे हम लोग, तो उसमें मैं बोट एंड स्ट्रीम वाला जो टॉपिक है हमारा वो कवर कर देंगे। एक ही वीडियो की ज़रूरत रहेगी उसमें, कुछ ज़्यादा खास नहीं है, बस छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट है वो मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। बाकी आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों को या अपने फ्रेंड सर्कल में, ठीक है, जिनको सही लग रहा हो चैनल, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ठीक है। जितने ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगी हमारी बात उतना सही रहेगा, क्योंकि मेरा जो एम है भाई, वीडियोस अपलोड होने में थोड़ा ऊपर नीचे हो रहा है, उसके पीछे रीज़न कभी जैसा अभी मौसम थोड़ा ख़राब चल रहा है, उस मेरा नेट कई दिन से ख़राब पड़ा था, वो भी एक रीज़न है, तो वो सब ऊपर नीचे चल रहा है। लेकिन टॉपिक मैं आप लोगों से सारे डिस्कस करूँगा, ये मेरी गारंटी है। और भाई मैं अपनी तरफ से बेस्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ कि जितना जल्दी आप लोगों को ख़त्म कर पाऊँ। अब मैं थोड़ा रीजनिंग पे भी फोकस किया है, क्योंकि देखो वो पार्ट मेरा रह ही जाता है मैथ के चक्कर में, लेकिन मैं उस पर भी जल्दी एक दो टॉपिक आपके ख़त्म कर दूंगा। एक एक वीडियो लगेगी, ज़्यादा उसमें कुछ है नहीं, ठीक है। Okay, thank you guys.